हेलो गाईज टेक्निकल कासा की नव वीडियो में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे एड़ोग फायर फ्लाई के एड़ोग वाटर माक डाउनलोड कर सकते हो और वह भी विडियो काफी कमाल होने वाला है तो वीडियो को पूरा बोच करना बिना किसी तरी के वीडियो को शुरू करते हैं लेट स्टार्टे तो गाइस से लिए आते हैं एड़ोप फायर फ्लाइ की साइट में और आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर मैं इचे स्क्रोंडाउन करूँ तो यहाँ पर हमें दो फीचर्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं एक टेक्स्ट्रू इमेज और जेनरेटिव फिल में से तो यहाँ पर मैं simply create with firefly यहाँ पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं अपना एक image को upload करता हूँ और मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप कैसे smoothly without any application और image को edit किये बिना watermark को remove कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर simply इस image में एक object एड़ करता हूँ यहाँ पर मैं इस image के इ यह मुझे image को create कर गे देगा और मुझे उस area में table को add कर गे देगा तो आप यहाँ पर देख सकते है table उस area में add हो चुका है तो मैं simply यहाँ पर बताऊंगो कि अगर आप इस image को directly download करोगे download के button पर click कर गे तो यहाँ पर हमें watermark को देखने को मिलेगा तो मैं simply यहाँ पर download के image को click करता हूँ और यहाँ पर continue पर यहाँ पर मैं click करूँगा तो मैं आपको वो image दिखाना चाहूँगा तो मैं इस image को open करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं आप एक अच्छा सा watermark adobe firefly beta की यहाँ पर हमें watermark देखने को मिला है तो आये मैं आपको बता दाओ कि आप without any watermark इस image को कैसे download कर सकते हैं तो simply मैं फिर से वो site में जाऊँगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर three buttons का यहाँ पर icon है उस पर simply आपको click करना है और यहाँ पर publish का एक option है उस प पर आपको click करना है तो प्विलिश के icon पर click करने के बाद हमें आपर हमारा image जो यहाँ पर देखने को मिलता है उस पर right लिक करना है और यहाँ पर option को select करना है same image as save image as को click करने के बाद हमें simply इसको save करना है और यहाँ पर देख सकते हमारा image यहाँ पर download हो चुका है without any watermark तो यहापे गाईस, without any editing और without any application के हमने इस अपने image को यहापे without any watermark को download कर लिया है और आप यहापे पूरा image यहापे डेख सकते हैं, तो guys, सलिए पढ़ते हमारे second trick की तरफ, अभी मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे text to image को use करके अपने images को download कर सकते हो without any watermark तो यहाँ पर मैं simply create with firefly के उपर click करता हूँ और यहाँ पर मैं simply एक normal random image यहाँ पर create कर लूँगा और यहाँ पर मैं random text यहाँ पर enter करूँगा और एक image को यहाँ पर create कर लूँगा तो मैं आपको इस image को download करके दिखाऊँगा क्यों इसको यह watermark के साथ download होता है तो यहाँ पर मेरा image यहाँ पर generate हो रहा है और यहाँ से मैं simply इस image को यहाँ पर download करूँगा और यहाँ पर continue button पर click करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं जो image जो download हुआ है वो with watermark यहाँ पर मुझे देखने को मिला है तो चलिए आए मैं आपको बताता हो कि आप इस image को same image को कैसे without any watermark को download कर सकते हैं तो simply आपको क्या करना है जिस भी image को आपको download करना है उसको एक बात click करना है तो image पर click करने के बाद हमें यह जो side का area है black वाला तो उसके उपर हमें right click करना है और last में हमें एक option देखने को मिलेगा inspect का तो यह option हमें chrome browser में देखने को मिलता है अगर यह option आपको देखने को नहीं मिलता है तो आपको chrome browser को use करना है और फिर इस option को आपको यहापे देखने को मिलेगा फिर अभी inspect पर click करने के बाद हमें यहाँ पे यह जो first icon है arrow वाला उसके उपर हमें click करना है और उसके उपर click करने के बाद हमें जो image को यहाँ पे download करना है उसके उपर एक बाद click करना है click करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एक line यहाँ पे highlight होके आ चुकी है और आप यहापे देख सकते हैं यहापे उस line में एक link है तो हमें simply यह जो link है HTTPS उसके उपर left click करना है और यहापे एक option है open in a new tab तो simply उस option पर हमें click करना है और आप यहापे देख सकते हैं वो जो image है वो यहापे open हो चीकर है और simply इस image को download करने के लिए फिर से आप right click करना है और save image as करके उसको save करना है तो simply आप यहापे देख सकते हैं वो image यहाँ से download हो चुकी है without any watermark तो मैं आपको इस image को पूरा open करके दिखाऊंगा और देखो वही image जो हमें आपने जनरेट की थी without any watermark हमें यहाँ पे देखने को मिलिए तो guys एदे कुछ ट्रिक्स जिसको आप use करके अपने images को without any watermark के download कर सकते हो तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को like कीजे चैनल को subscribe कीजे क्योंकि ऐसे tips और tricks वीडियो आपको मिलते रहेंगे तो मिलते अगरे वीडियो में बाइ